मन्टो दी कहाणी है सहाई ए मत कहो के एक लग हिंदू ते एक लग मुसल्मान मरे ने ए कहो के दो लग हिंसान मरे ने ते एन्ना वड़ा दुखांत नहीं के दो लग हिंसान मरे ने दुखांत असल चे है के मरन वड़े किसे भी खाते च नहीं पए इक लग हिंदू मारके मुसल्मानाने समझा होगा हिंदू मजभ मार गया पर ओ जियोंदा है ते जियोंदा रहेगा इसे तरह इक लग मुसल्मान कतल करके हिंदूआने बगला मज़ाया होनगी अब इसलाम खतम होगया पर हकीकत तो अड़े सामनी है कि इसलाम नूरती पर चुरीट नहीं लगी ओ लोग बेवकूफ ने जो समय देने के बंदू कानल मजब शिकार कीते जा सकतेने मजब, दीन, इमान, तरम, यकीन, अकीदत इस सब जो कुछ भी है साड़े जिसम चनी रूच होंद है छुरे चाकूत गोडी नाले सब के में मरमुक सकते मुम्ताज ओदन बड़े जोश्वेच सी असी केवल तेन जने सा जो नू जहाज दे छड़न ली आए ओ साथों विछड के पता नी किन्ने समेली पाकिस्तान जा रहा सी पाकिस्तान जी दी होंद चा जान बारे साड़े चोके से दे चित चिते भी नहीं सी असी तिन्ने हिंदू सा पच्वी पंजाब जो साड़े रिष्टेदारान नो माली ते जानी नुकसान उठोना प्या सी लग पग गई ही वजा सी के ममताज साथ हो विछड रहे हैं सी जुगल नू लहॉर तो चिठी मिली के फसादान चोदा चाचा मारे अगया उन्हों बड़ा सदमा लगया सो ऐसे सदमे दे असर करके गलां गलां चेक देनों ने ममताज नू आ किया मैं सोच रहे हैं जे साड़े मलेच फसाद शुरू हो जाए तब मैं की करूँगा ममताज ने उन्हों पुछे की करेंगा जुगल ने बड़ी गंबीरता नाल उत्तर देता है मैं सोच रहे हैं हो सकदा मैं तैनू मार दिया ये सुनके ममताज ने चुप साद ली उदी ये चुप लगपग अठ दिन तक कायम रही थे उस वेले टुटी जदोने सन्वचानक दसिया क्यों पौणे चार बजे सुमुंदरी जाज राइं करची जा रहे है साड़े तिन्ना चो किसे ने वियो दे इस एरादे बाबत कोई गाल ना की थी जुगल नू एदा तीबर ऐसास सी के मुम्ताज दे तुर जान दा कारण उदा एक अथन है मैं सोच रहा हो सकदा मैं तैनू मार देया उदा शायद होनता के ही सोच रहा सी क्यों क्रोध चाके मुम्ताज नू मार सकदा जा नही मुम्ताज नू जो दा जिगरी दोस्त सी एही वज़ा है कि उसाड़ेते नाचो सब तो वद चुप सी अजीब गल्ली है कि मुम्ताज कुछ ज्यादा ही गल्लं करन लगते है खास तो और ते तुरन तो कुछ गंटे पहलन स्वेरे उठ दियाओने पीनी शुरू करती सुमान वगेरा कुझे इस टांग नल बने आते बनवाया जिवें किते सेर सुपाटे ली जा रहे है आपी गल्ल करदा आपी हस पैंदा कोई होर देखदा तेही समय दा कि मुम्ताज बंबाई छड़न्च हदों वद पर संता मैसूस कर रहे है पर असी तिनने चंगी तरां जान दे सी क्यों केवल अपने जजबाद चुपाउंड ली सानू ते अपने आपनों तोखा देन दी कोशिश कर रहे है मेरा बड़ा देल की ता के ओदे नाल इस तरां एकदाम तुरंदे बारे गाल करां रमजा नाल जुगल नू भी क्या के ओगाल छेड़े पर मुम्ताज ने सानू कोई मौकाई न देता जुगल तेन चार पैग पी के होर भी चोपो गया ते दुझे कमरेच जाके पैगया मैं ते बिर्ज मौन असी दो में मुम्ताज दे कोल रही उने कई बिलांदी अदाइगी करनी सी डॉक्टरान यें फीसां देनियां सी लॉंडरी तो कपड़े ले उने सान इस सारे काम उने हस देयां खेल देयां कीती पर जदो उने नाके दे होटल लागली दुकान तो पान लिया तो उदी अखांच हंजू आ गय बिर्ज मौन दे मुड़े ते हाथ राखे उत्तो तुर्दे उने होली जी आख्या याद है बिर्ज आज तो दस वरे पहलां जदो साधी हालत बहुत पतली सी गोविन ने सान्वी कुर्पयाउ दार दिता सी राच मुम्तास चुप रिया परकार पुझ देयां उने फेर गल्ला दा ना मुक्ण वाला सेलसला शुरू कर दिता अजें यां गल्ला जना दा ना सेर से ना पैर पर ओदियां गल्लाई निया मोपरियां सन के मैं ते बिर्जमोन हुंगारा पर दे रहे ते जदो रुवानगी दा समा नेड़े आ गया ते जुगल भी शामल हो गया टैक्सी बंदरगावल चली ते सारे चुप हो गये मुम्तास दियां नजरां बंबई दे लंबे चोड़े बजारान वालविदा केंदियां जा रही है आखिर टैक्सी अपनी मन्जिल ते पुझ गई बेहद पीड सी हजारा रफ्यूजी जा रहे सन खुशाल बहुत कट ते मन्दे हाल बहुते अथा एक कट सी पर मैंनुयों महसूस हो रहा सी के एकला मुम्ताज जा रहे है सानु छड़ की वज़े ही थान जा रहे है जो ओधी देखी पाड़ी हुई नहीं जो दे कुल मिल जान ले नाड़ भी उपरी रहे की ये मेरा अपना क्याल सी मैं कह नहीं सकता के मुम्ताज की सोच रहा सी जो दो सारा समान कैबिंच पेज दता गया था मुम्ताज सानु डेक जहाज दी चात उते ले गया उदर जिती असमान ते समुंदर आपस च मिल रहे सान मुम्ताज चेर तक उदर देखता रहा ते फिर उने जुगल दा हाथ अपने हाथ च लेके क्या एक एवल नजर दा तोख है असमान ते समुंदर दा मिलना पर ए नजर दा तोख है किनना दिल नू तू उपन वड़ है ए मिल आप जुगल चुपरिया शायद उस समय भी उदे दिल दिमाग चोदी कई होई गल रड़क रही सी मैं सोच रहां हो सकता मैं तेनू मार देया ममताज ने जहास दी बार तो ब्रांडी मंगवाई क्योंके स्वेर तो उही पी रहा सी असी चारे जणे गलास हतां चलाई जंगले दे नाल जा कड़े रफ्यूजी तड़ा तड़ जहास्ट स्वार हो रहे सी करीब करीब ठहरे होई समुंदर उते अभी प्रिंदे मंडरा रहे सन जुगल ने तुरंत इको साच अपना गलास कतम कीता थे अत दे फूर टांग नल ममताज नू कया मैंनू माफ कर दे ममताज मेरा ख्याल है मैं अधन तेरा दिल दुखाया ममताज ने थोड़ा रुखन तो बाद जुगल नू सवाल कीता जट तें के हासी मैं सोच रहा हो सकदा मैं तेनू मार देया कि ओस वेले सच मुच तें ही सोचेया सी कि तु नेक दिली नले एस नतीजे ते पहुंचेया सी जुगल ने सेमती परगट कर देया ते रहलाया पर मैंनू अफसोस है तु मैंनू मार देना ता तेनू ज्यादा अफसोस है ममताज ने बड़ा बड़े फल से फियाना टांग नाल किया पर केवल उस आलत वेच जेकर तु गोर कीता हुंदा किता है ममताज नू एक मुसल्मान नू एक मित्तर नू नहीं सुगो एक इनसान नू मार देता हुझे हरामजादा सी ता तु ओधी हरामजादगी नू नहीं सुगो उनू ही मार देता हुझे मुसल्मान सी ता तु ओधी मुसल्मानी नू नहीं उदी हस्ती नो खतम किता है जी उदी लाश मुसल्माना दी हाथा आजान दी ता कबरिस्तान चेक कबरदा वादा हो जान दा पर दुनिया चो एक इंसान कट हो जान दा थोड़ी देर चो प्रेन ते कुछ सोचन तो बार उने फेर कहना शुरू किता हो सकता है मेरे मजब दे लोक मैंनू शहीद केंदे पर खोदा दी कसम जे संभव हुंदा ता मैं कबर पाड़ के चिलोना शुरू कर देंदा मैंनू शहादत दाय रुतबा कबूल नहीं मैंनू एक डिगरी नहीं चाई दी जिदेले मैं इम्तियान देता ही नहीं इस रुपे दे हाकदार हो मैं ते एक कहांगा के मरनो वड़े कुटे दी मौत मरे ते मारनो वड़े ने बेकार बिलकुल बेकार अपने खोन नल रंगे गल करदा करदा मुम्तास बहुत ज़्यादा जजबाती हो गया पर इस ज़्यादती छलूस काइम सी तो मैं उन्हों आखिया तो बिलकुल ठीक कह रहे हैं इस उनके मुम्तास ने अपने ख्यालां दे गौर कर दे हैं रता बेचे नहीं नल किया नहीं बिलकुल ठीक नहीं मेरा मतलब है कि इस अब ठीक ता है पर मैं जो कुछ कहना चौना शैद चंगी तरह परगट नहीं कर सकया मजब तो मेरा मतलब ए मजब नहीं ए तर्म नहीं जिस्ट साड़े चो निड़े नहीं फीसदी फसे हुए नहीं मेरा पावोस खास चीज तो है जो एक इनसान नो दूजे इनसान दे मुकाबले वकरी हैसियत बक्ष दिये वो चीज जो इनसान नो हकीकत चे इनसान साबत कर दिये पर वो चीज है कि अफसोस के मैं उनो हतेडी ते राक्ये नहीं दिखा सकता ये कहने ये कहने ये कदाम हो दिया खांट चमक जी प्यादा होई थी उनने जमें अपने आपनो पुछना शुरू किता पर उस्वे चो केड़ी खास गल सी उता कटड हिंदू सी पेशावी अंतान दा जलील परेदे बावजुद दिरू किनी रोशन सी मैं पुछया की दी इक पड़ होई दी असी तिन्ने हरान रहे गे मुम्ताज दे लजेच कोई संकोच नहीं सी इस वास्ते में अंगा भीरता नल कुछ है इक पड़ होई दी मुम्ताज ने सेम तेच सिर्ह लाया मैं हैरान है उक के होजा इंसान सी ते बहुत ही हैरानी इस गल दी है क्यों हम लोग कंच इक पड़ुआ करके जाने हैं जान्दा सी तीमी यांदा दलाल पर उदी जमीर बड़ी साफ सी मुम्ताज थोड़ा चे रुग गया जमियों पुराणियां कटना वानू अपड़े दिमाग सजरियां कार्रे होवे कुछ पलां पिच्छों ने फिर बोलना शुरू किता मैंनो ओदा पूरा ना याद ने शायद सहाए सी बनारस्ता रहन वला बहुत ही स्वाई पसंद ओ था जिते ओ रहन्दा सी बहुत ही चोटी सी पर उने सलीके नलोनू वक वक खान्यांच वंडिया सी पर देदा टुक वाँ पर वंद सी मंजे ते पलंग नहीं सन पर गदैले ते गाउ तकी ये मवजूद सन चादरां ते गलाफ वगरा सदा साफ सुत्रे रंदे सन नौकर रखे होया सी पर सफाई सहाए आप अपने हथीं करदा सी केवल सफाई नहीं हर कम ते ओ सेर तो बला कदे नहीं टाल दा सी तो खाते फरेब नहीं कर दा सी रात ज्यादा बीथ कही है तो अनू शिराब दी लोड़ा है तो साफ क्यादन दा सी किसाब पानी रडी शिराब मिलूगी अपने पैसे खूच ना सुटो तो जे किसे कुड़ी बाबा तो नू शक है तो उच्छ पूंदा नहीं सी होर ता होर उने मैंनो यह भी दास था कि उपिछले तेन वरे याँच भी हजार रुपए कमा चुक है हर दास रुपए याँच भी हजार रुपए कमेशल ले लेकि उने केवल दस हजार होर बनाने सी कि तीस जार रुपए पूरे करके वबनारस वापस चला जाएगा तो बजाजी दी दुकान खोलेगा मैं भी नहीं कह सकता कि केवल बजाजी दी ही दुकान खोलन दा चावान कियों सी में तो तक सुन चुके हैं था मेरे मो निकले अजी भोगरी बाद में सी मुम्ताज ने अपनी गाल बात जारी रखी मेरा ख्याल सी उस तेर तो पैरां तक बनावटी है एक बहुत वड़ा फ्रॉड है कौन यकेन कार सकता है कि ओना तमाम कुडियानों जो दे तंदेच शामल सन अपनियां तीयां समय दा सी ये वी ओस समय मेरी समय तो बार सी कि ओने हर कुडि दे ना ते पोस्ट ओफिस्ट सेविंग अकाउंट खोल रख्या सी हर मेने कुडि दे कुल लाम दरी उत्थे जमा कराऊंदा सी ते गाल ता मननची नी सी आऊंदी कि ओ दास बारां कुडियां दे खान पीन दा कर्च अपनी जेव चो अदा कर दे ओधी हर गाल मैननू जरूरत ज़्यादा बनावटी लग दे सी एक दिन मैं ओधी अड़े ते गया तो उने मैननू आख्या अमीना ते सकेना दो में चुट्टी ते ने ते मैं हर हफ्ते दोना नू चुट्टी दे देना ताके बार जाके किसी होटल तो मास वगएरा खा सकन एथे तत तुसी जान देयो सब वैशनव ने ते मैं मुस्कुराया ते सोचेया के साला मैननू गुद्धू बना रहा है एक दिन उने मैननू दसेया के एमदाबाद दी उस हिंदू कुडी ने जिदा व्याओ दे एक मुसल्मान गाक नल करवाता सी उन्हें लहोर उन्चिठी लिखी है कि दाता साहब दे दरबार विच कुडी ने एक सुख सुखी सी जो पूरी हो गई है कोनों ने सहाई लेएक सुख सुखी है कि छेती तो छेती तीहजा रुपार पोरे हो जानता कि बनारशत जाके बजाजी दी दुकान खोल सके ये सुनके मैं हासी बेया, मैं सुचा है मैं मुसल्मान है, इसे लिए मैंनो खुश करन दी कुशिश कर रहे है, ते मैं मुम्ताज नू पुछा, तेरा ख्याल गल्थ सी, बेलकुल, उधी कतनी ते करनी जो कोई फर्क नी सी, हो सगद है उस्ट कोई नुक्स होए, ये भी है, वो तो अपनी जिंदगी कई गल्तियां हूं या हूं, पर वो एक बहुत ही वधिया इनसान सी, जुगल ने सुआल किता है, तो तैनुगे में पता लगया, उधी मौत समे, एक एक मुम्ताज कुछ समेली चुप हो गया, थोड़ी देर पिछो ने इद्धर उद्धर वे सी, टैक्सी दी पाल चे चल देयां चल देयां, जद मैं जे जे हस्पिताल कोल पुझे आता, पुट पात होते एक आदमी नू, मैं वड़े सारे टोकरे कोल गठडी जिया बने देखिया, सोचिया कोई पाट्टी वाला सुता पया है, पर जदो मैं पत्थर दे टुकड़े ह होते होन दे लो थड़े देखे ता रुग गया, वार्दात कतल दे सी, मैं सोचिया अपने राप आवाँ पर गठडी ची हिल जुल होई, मैं फिर रुग गया, आले द्वाले कोई नी सी, मैं चुक के ओदे वल देखिया, मैंनू सहाय दा जाने पछाने यां चेरा दखाई लहू दे तब यानल पर या होया, मैं उदे कुल फुट पात दे बैठ गया ते मैं उनू ते आनल देखिया, ओदी ट्विल दी चिटी कमीज जो सदा बेदाग रहनी सी, लहू ना लिपडी भई सी, जखम, शायद पसलियां देखो उन सी, उन्हें होली होली करोणा शुरू किता था, मैं उन्हें बड़ी साफ धानी नल मोड़ा फड़ के हलाया, जिमें किसे सुते हो इन्हें जगाई दाए, एक दो बार मैं उन्हें अदपचदा ना लेके भी बिलाया, मैं उठके जानी लगया सी, कि उन्हें अपनियां अख्छां खोली हैं, देर तक उद खुली किता है, कदों दो फूट पाते पे हैं, समने हस्ताल है कि मैं उत्से सूचना देवां, वो इस चो बोलन दी सत्या नहीं सी, जद मैं सारे स्वाल कर चुकिया था, करांदे हो जोने बड़ी मुशकल ना लाकिया, मेरे दिन पूरे हो चुकिया, पगवानों ही मन्जूर सी, प अच्छास देना अन्मर्दा देखा हैं, उदे मारनवाला मुसलमान सी, ते आखरी मुक्य उदी मौत देसराने जो आदमी खडा सी, वे मुसलमान सी, मैं डुपोग था नहीं, पर उस वड़े मेरी हालत डुपोग था भी पढ़ी सी, इस तो इलावा भी डर सी, कि हो सकता है मैं फड़े ही जावाँ, इस गल्लों भी डर्दा सी, कि फड़े भी ना गया था, पुछगे छले, जरूर दुबोच ले जावाँ गा, एक वेरा एक यहाल आया, कि जे मैं उन्हों हस्ता लागया था, वो बदले दी पावना नाल मैंनू फशाई ना दवे, सोचे मरना था ह कि उन्हों लाके मरा, यहोजी अंगलां सोच के मैं तुरन नहीं लगया सी, कि सगोईयों कोई है कि पजणी वाला सी, कि उन्हों मैंनू भुलाया, मैं रुग गया, ना रुकन दे रादे दे, बावजूद मेरे कदम रुग गया, मैं उन्हों कह रहे हूँ हूँ, कि छेती ना रही तो ने मैंनू आखिया है, हेठा बंडी है, इद्धर लिजेवट कुछ गयने थे, ग्यारां सो पहने, इस सुल्ताना दा माल है, मैं एक दो स्कोल रख्या होया सी, ते आज उन्हों पे जणी वाड़ा सी, क्योंकि ते नू पता है कि खत्रा बहुत वाद गया, तु जे जे हस्पिताल दे सामने उबरी सी, दूर उदर जिते अस्मान दे समुंदर एक तुंदली जी गलवकडी ची मिले हुए, सब कुछ मिल रही है, जहाज ने विसल दिती ता ममताज ने क्या, मैं सुल्ताना नू मिलिया, उन्हों गयने ते रुपए दिते ता उदी आखा चांच हंजू आगे, ते जो दो आसी ममताज तो विदा होके थले उतरे तो डेक उते जंगले नल खड़ा सी, वो दा सज्जाखत हेल रहे हैं सी, मैं जुगल नू आख्या, की ते नू ए नहीं लगदा भी ममताज सहाइदी रू बुला रहा है, हम सफर बनौन ले, जुगल काश मैं सहाइदी रू होंदा, तन्वाद